और आप सब में देखेंगे दोस्तों, आप इसको जब स्वाइप करते हैं कितना स्मूथ, जैसे कि आप एक फ़ोन की स्क्रीन चला रहे हैं, इस तरीके से नहीं कि आपने एक स्वाइप मारा तो एक पूरा पैनल नीचे आ गया। आप बीच में इसको कहीं पे भी रोक सकते हैं जहाँ पे भी आपका जो स्क्रीन है वो, और हर चीज़ तरीके से ही आपको पूरा एक अच्छी फील देता है कि इतने छोटे बैंड में जो एक टच स्क्रीन है वो भी कितने अच्छे से काम कर रही है दोस्तों। उसके बाद में हेलो गाइस, आप देख रहे हैं टेकी टेक टॉक वीडियोस। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों M I smart band 4 के बारे में, जिसमें आपको एमोलेड कलर टच स्क्रीन मिलती है, हार्ट रेट मॉनिटर मिलता है, वाटरप्रूफ 50 मीटर तक मिलता है, म्यूज़िक कंट्रोल मिलता है और इंडियाज़ नंबर 1 वियरेबल बैंड है। तो आपको इसमें एक चार्जर मिलता है जो इस टाइप से आपको कोई जो है डॉक देखने को मिलता है इसमें, और ये जो डॉक है इसके अंदर आप इजीली अपना चार्ज जो बैंड का जो केस है उसको फिट कर सकते हैं। यूएसबी नॉर्मल वाली है, आप इसमें इसको किसी के भी अंदर फिट करके इजीली यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। उसके अलावा जो है आपको इसके अंदर ये बैंड मिलता है जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी, थोड़ा सा मुझे हार्ड लगा, ये थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए था, काफ़ी जो है हार्ड है ये बैंड, थोड़ा सा सॉफ्ट होना चाहिए था। और इसमें जो बेसिक चीज़ यही है कि इसमें जब पसीने आते हैं आपको और थोड़ा सा बहुत ही ज़्यादा मतलब एक टाइट सी फील देता है आपके हाथ में, रोबस्ट सी फील देता है। ये चीज़ अच्छी है कि इसकी वजह से इसकी ड्यूरेबिलिटी काफ़ी लॉन्ग रहेगी दोस्तों। इससे पहले मेरे पास सैमसंग का बैंड था, जो उसका भी आप रिव्यू देख सकते हैं, मैं ऊपर आई बटन में डाल दूंगा। वो बैंड जो है काफ़ी सॉफ्ट और वो था और अभी तक भी उसमें कोई इशू नहीं आया है, बट ये जो बैंड है काफ़ी रोबस्ट सा फील होता है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको ये चार्जिंग पॉइंट मिलते हैं जो मैग्नेटिक है, उसके लिए आपको इसको निकालना पड़ता है। यहाँ पे आपको हार्ट रेट सेंसर मिल जाता है और एम आई की ब्रांडिंग मिल जाती है। और इसको दोस्तों निकालना ज़्यादा हार्ड नहीं है, सिर्फ यहाँ से आप इसको पुल करते हैं तो ये इजीली आपका जो है बाहर आ जाता है। तो इसको लोग बाग कहते हैं लगाना और निकालना काफ़ी टफ है, बट मुझे एज सच कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं हुई और चार्जिंग में भी मुझे कोई इशू नहीं आता। थोड़ा सा बस आप पुल करते हैं इजीली ये जो है आ, फिट हो जाता है, कोई भी इशू नहीं आता यहाँ पे। तो दोस्तों अगर मैं इसकी बात करता हूँ, बैंड की बात करता हूँ, तो ये इसका जो है होम स्क्रीन है। यहाँ से आप लेफ़्ट टू राइट अगर स्वाइप करते हैं तो आपके पास में डायरेक्टली म्यूज़िक कंट्रोल आ जाता है और दोनों साइड से और आप म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं आपके सावन से, जियो म्यूज़िक से या जो भी है, और आप यहाँ पे प्ले पॉज कर सकते हैं। उसके बाद में आप अगर मैं इसके बारे में बताऊँ, नीचे जो आपका पहला टैब होता है वो स्टेटस होता है, जिसमें आपको स्टेप्स, डिस्टेंस, कैलोरीज और आइडियल अलर्ट जो है प्रोवाइड कराता है। उसके बाद में अगर आपको इसमें बैक है तो आप बटन से भी बैक जा सकते हैं या फिर आप लेफ़्ट टू राइट स्वाइप करेंगे तो भी आप बैक जा सकते हैं।
सेकंड जो इसमें ऑप्शन मिलता है दोस्तों आपको वेदर में मिलता है। वेदर में आपको इसमें ये दो या तीन जो है डेज़ का आगे का बताता है, ये भी करंट है। इसमें आप देखेंगे टुमारो आ रहा है, फ्राइडे आ रहा है और उसके बाद में भी सैटरडे संडे का डेटा अवेलेबल नहीं, नहीं तो ये वो भी यहाँ बता देता है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है, आपको बैंड के अंदर ही यहाँ पे वेदर इन्फॉर्मेशन भी पूरी डिटेल के साथ मिल जाती है दोस्तों। उसके बाद में जो नेक्स्ट चीज़ आती है वो है नोटिफिकेशन। दोस्तों यहाँ पे आपको जो है क्लिक करते हैं तो आपको सारे नोटिफिकेशन मिल जाते हैं, चाहे व्हाट्सएप हो, इंस्टाग्राम हो, टेक्स्ट मैसेज हो, स्नैपचैट हो, ट्विटर हो, आप सबके यहाँ पे लगा सकते हैं और उनको आप रीड भी कर सकते हैं पूरा का पूरा ही ऊपर से फ्लो करके। और जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं जो मतलब ऊपर या तो आप बॉटम में जाएंगे तो भी आपके इसमें क्लियर का ऑप्शन आ जाएगा, या अगर आप टॉप टू बॉटम स्वाइप करते हैं तो आपके पास एक क्लियर का ऑप्शन आ जाएगा, जिससे आप सारे नोटिफिकेशन अपने क्लियर कर सकते हैं। मैं आपको वो भी बता देता हूँ दोस्तों कि किस तरीके से जो है नोटिफिकेशन आता है, आपको मैं दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए इसमें ऐसे आता है लाइक द वीडियो, और अगर आपको ये पसंद आए तो इस तरीके से नोटिफिकेशन आते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। नोटिफिकेशन पे आप जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके से आएगा, और नोटिफिकेशन हो तो आप स्वाइप डाउन करके नीचे जा सकते हैं। अगर ख़त्म हो जाता है तो आता है क्लियर ऑल। इसके अलावा अगर बहुत ही ज़्यादा नोटिफिकेशन है आप नीचे नहीं जा पा रहे तो आप जनरली जो टॉप मोस्ट है उससे ऊपर नीचे स्लाइड कर देंगे तो भी यहाँ पे आपको क्लियर ऑल का मिल जाता है। क्लियर पे क्लिक करें और आपके सारे नोटिफिकेशन क्लियर हो जाते हैं। गाइस नोटिफिकेशन के बाद में इसमें आपको जो ऑप्शन मिलता है वो हार्ट रेट का मिलता है और काफ़ी अच्छे तरीके से जो है ये हार्ट रेट डिटेक्ट कर लेता है। तो यहाँ से दोस्तों ये हार्ट रेट बताता है और हार्ट रेट में जो है काफ़ी एक्यूरेट आता है। आपके जो डेली रूटीन होता है उसमें ऐसा नहीं कि कभी बहुत ज़्यादा आ गया कभी बहुत कम आ गया। आपका जो ये कंसिस्टेंसी है इसकी वो काफ़ी अच्छी है। बाकी आप चेक कर सकते हैं कि ओरिजिनल से ये कितना डाइवर्ट करता है, वो चीज़ डिफरेंट होती है दोस्तों। यहाँ पे आपको जो है इसमें छः से सात वर्कआउट मिल जाते हैं, आउटडोर रनिंग मिल जाता है, ट्रेडमिल मिल जाता है, साइकिलिंग मिल जाती है, वॉकिंग मिल जाता है, फ्री स्टाइल मिल जाता है और स्विमिंग का भी मिल जाता है। और आप सब में देखेंगे दोस्तों आप इसको जब स्वाइप करते हैं कितना स्मूथ, जैसे कि आप एक फ़ोन की स्क्रीन चला रहे हैं, इस तरीके से नहीं कि आपने एक स्वाइप मारा तो एक पूरा पैनल नीचे आ गया। आप बीच में इसको कहीं पे भी रोक सकते हैं जहाँ पे भी आपका जो स्क्रीन है वो, और हर चीज़ तरीके से ही आपको पूरा एक अच्छी फील देता है कि इतने छोटे बैंड में जो एक टच स्क्रीन है वो भी कितने अच्छे से काम कर रही है दोस्तों। दोस्तों उसके बाद में अगर हम बात करें इसमें वर्कआउट मोड में जो है आप इसमें जैसे लाइक आप स्टार्ट करते हैं तो आपको जो है इसमें यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। ये बोलेगा कि आप अपना हार्ट रेट जो है बैंड जो है फास्ट कर लें। उसमें आपको ऊपर ही ऊपर टाइम दिखाएगा, नीचे आपका कितनी देर से आप वर्कआउट करें वो टाइम आएगा, कितने डिस्टेंस आपने रनिंग करी है, कितने की स्पीड से, हार्ट रेट का यहाँ पे जोन बताता है, इंटेंसिव, रिलैक्स्ड और वगैरह। और जब भी आपका हार्ट रेट ख़त्म हो जाए आप इसको टैप करके रखेंगे, आपका एक साइकिल पूरा होगा, आप इसमें पॉज कर दीजिए। अभी ये मेज़र नहीं करेगा क्योंकि जो छोटा था, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करते हैं दूसरे वीडियो में।
और यहाँ पे इसके अलावा अगर हम बात करें वर्कआउट के अलावा तो यहाँ पे मोर के अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे features मिलते हैं। आपको अगर बैंड पे नोटिफिकेशन बंद करने हैं तो आप सीधे डी एन डी पे जाएँ और डी एन जी को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। आप अलार्म भी जो है इसमें सेट कर सकते हैं सात बजे का, और अपने मर्ज़ी से अगर आप फ़ोन में कोई लगाते हैं तो देखिए मैंने नाइन थर्टी का लगा रखा है क्योंकि मैं लेट उठता हूँ, तो नाइन थर्टी का भी उसको यहाँ से भी आप ऑन और ऑफ़ कर सकते हो आपके बैंड का, जो काफ़ी एक अच्छा फीचर है दोस्तों कि आप उसको यहाँ से ऑन या ऑफ़ कर सकते हो आपके अलार्म को। दूसरी चीज़ जो है आपका जो म्यूज़िक प्लेयर है, आप यहाँ से सीधे आपका कोई भी अगर प्लेयर आपने चला रखा है और वो बैकग्राउंड में आप उसमें डायरेक्टली प्ले पॉज कर सकते हैं। उसी के साथ में आप यहाँ देख पा रहे होंगे वॉल्यूम माइनस और ये काफ़ी अच्छे से काम करते हैं दोस्तों। ऐसा नहीं कि टच करने में इशू आता है, छोटा बटन है, आप इजीली यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो बहुत अच्छे से ये सेंस करता है और आपका काम कर देता है। उसके बाद में जो आता है आपका स्टॉप वॉच है, स्टॉप वॉच में आप इसको प्ले कर सकते हैं। प्ले करने के बाद में जितनी भी देर आपको इसमें और जो लैप्स बनाने, सबसे चीज़ देखिए लैप भी बनाता है कि आप पर्टिकुलर कोई छोटे छोटे लैप भी आप रिकॉर्ड करें तो वो भी ये रिकॉर्ड करता है दोस्तों। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। देखिए आपके जो लैप है वो सारे यहाँ पे रिकॉर्ड होते रहते हैं, तीन ही जो है यहाँ रहते हैं। उसके बाद में आप इसे पॉज कर सकते हैं दोस्तों। और उसके बाद में अगर मैं बात करूँ आपकी इसमें, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस स्टॉप वॉच के बाद में, तो आपको इसमें जो है टाइमर मिलता है जो कि काफ़ी एक हैंडी फीचर लगा मुझे। आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। स्पीड देखिए आप, ऐसा नहीं कि कोई लैग है, स्पीड देखिए किस स्पीड से जो बैंड है आपको हंड्रेड मिनट तक का जो है टाइमर दे सकता है। और ऐसा नहीं कि ये बंद हो जाता है या कुछ हो जाता है। मान लीजिए आप इसको जो है आपने इसमें लगाया है ट्वेंटी थ्री मिनट का प्ले कर दिया और थोड़ी देर बाद इसकी जो है स्क्रीन बंद हो जाएगी। हाँ, आप इसमें कोई मल्टीटास्किंग नहीं कर सकते। आप जैसे बंद हो गया, आप इसे उठाएंगे तो सिर्फ टाइमर ही चलता हुआ दिखेगा। यहाँ पे आप इसमें कोई भी बैक वगैरह कुछ नहीं कर सकते हैं जब तक आप टाइमर यूज़ करें। और I think कोई भी इशू नहीं है इस चीज़ के अंदर। इसके बाद में अगर मैं टाइमर के बारे में, टाइमर के बाद बात करूँ तो आपको फाइंड डिवाइस मिलता है। इस पर क्लिक करते हैं तो आपका जो फ़ोन है वो बहुत लाउडली जो है रिंग करने लगता है ताकि आप अपने डिवाइस को ढूंढ पाएँ। उसके बाद में आपको एक साइलेंट का ऑप्शन मिलता है। अगर आपके फ़ोन में आप साइलेंट कर सकते हैं उसको तो आप इजीली यहाँ से क्लिक करके साइलेंट आपके फ़ोन को डाल सकते हैं। और इस दोस्तों बट मेरे फ़ोन में एक दिक्कत है, मैं आपको बता दूं कि मेरे पास वन प्लस है और आपके पास में कोई भी वन प्लस और एप्पल है जिसके अंदर साइड में जो है बटन आता है जिससे आप उसको मैनुअली साइलेंट या करते हैं तो ये वहाँ काम नहीं आएगा। अगर आपके पास एक ऐसा फ़ोन है जिसमें नोटिफिकेशन में जाके आप उससे ऑन या ऑफ़ करते हैं तो ही ये फीचर वहाँ पे काम आएगा दोस्तों, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा आप। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे साइलेंट के बाद में आता है बैंड डिस्प्ले, जो कि एम आई की सबसे बेस्ट चीज़ है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये इसका नॉर्मल बैंड आता है, इसमें जो कलर से बहुत प्यारे आते हैं इसलिए मैंने यही लगा रखा है। दूसरी चीज़ अगर आप बात करोगे तो इसके बाद में ये एक नॉर्मल सा जो है बैंड के अंदर है। दूसरा बात करेंगे तो कलर चीज़ है, और इसमें जो लास्ट वाला होता है वो आप ऐड कर सकते हैं। देखिए मैंने कितना फंकी सा ये सेट कर रखा है। इसमें यहाँ पे आपको ये स्टेप बताता है, टाइम बताता है, डेट बताता है, हार्ट रेट बताता है, डेट है। यहाँ पे ये वाईफाई का मतलब है कि आपका बैंड कनेक्टेड है या नहीं, और कितने परसेंट आपकी बैटरी बताता है। इस जगह आप इसमें फ़ोटो भी लगा सकते हैं दोस्तों अपनी खुद की यहाँ पे वॉलपेपर में। अगर आप जानना चाहते हैं वो कैसे सेट करते हैं तो मुझे नोटिफिक कमेंट कीजिएगा, मैं आपको बताऊंगा। बाकी मैं फ़ोटो दिखा रहा हूँ, आप देखिए वो कैसा लगता है। इसके बाद में अगर हम यहाँ पे बैंड इसे सेलेक्ट कर लेते हैं जो भी है, उसके बाद में लास्ट आपको जो है इसमें बैंड डिस्प्ले के बाद में एक और ऑप्शन मिलता है दोस्तों जो है सेटिंग का, जिसमें आपको इसमें ब्राइटनेस मिलती है। अभी इसको थ्री लेवल पे है, आप इसको बिल्कुल वन लेवल पे भी कर सकते हैं। देखिए अब कैसा लग रहा है, जैसे कि जो स्क्रीन है पूरी स्क्रीन है, बिल्कुल एमोलेड स्क्रीन वाला ये जो है स्क्रीन वाली जो फील है अब देता है प्रॉपर। और आप इसे बिल्कुल ब्राइट भी कर सकते हैं। और ये जब इसको आप फुल ब्राइट कर लेते हैं दोस्तों तो उसके बाद में जो ये बैंड है आपका वो काफ़ी अच्छे तरीके से आपका जो है बाहर धूप में सनलाइट में भी आपको कोई देखने में इशू नहीं होता। आप देखिए कितना ब्राइट हो गया है ये यहाँ पे बैंड। तो ये जो ब्राइटनेस है वो भी इसकी काफ़ी अच्छी है, आपको कभी भी बाहर धूप में देखने में कोई इशू नहीं होगा दोस्तों। इसमें मैं ब्राइटनेस को जो है कम कर देता हूँ थोड़ा ताकि आपको अच्छे से दिखे। इसके अलावा अगर मैं यहाँ से बात करूँ इसकी, तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि इसके में अंदर जो है ब्राइटनेस के बाद में एक आता है लॉक स्क्रीन का फीचर। तो इससे आपका जो बैंड होता है वो लॉक हो जाता है दोस्तों। Light up the screen and swipe to unlock, यहाँ पे आप पासकोड भी लगा सकते हैं आपका जो बैंड में वो आता है वो। उसके अलावा जैसे क्या होता है आपका बैंड जब लॉक हो जाता है, आ, मैं बताता हूँ आपको कि जब आपका बैंड लॉक हो जाता है आप इसे ओपन करते हैं तो आपको इसे स्वाइप अप करना पड़ता है। और अगर आपने जो अपनी एप्लीकेशन से लॉक लगा रखा है तो आप उस लॉक से इसको आगे लॉक पासवर्ड डाल के ही आप इसे खोले पाएंगे। तो वो भी एक काफ़ी कूल फीचर है। उसके अलावा मैं आपको एक और फीचर दिखाता हूँ इसका, जो है लॉक स्क्रीन का स्क्रीन टाइम आउट है कि कितनी देर ये रहना चाहिए, छः सेकंड, सात सेकंड, आठ सेकंड, या डिफ़ॉल्ट जो नॉर्मल रहता है वो मैंने सेट कर रखा है। उसके बाद में यहाँ पे रिबूट का ऑप्शन मिलता है, फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन मिलता है, रेगुलेटरी का ऑप्शन मिलता है, और अबाउट फ़ोन आपको कौन सा फर्मवेयर वगैरह चल रहा है ये ऑप्शन। इसके अलावा जो उसको आपको एप्लीकेशन में फीचर मिलते हैं दोस्तों, मैं उनके बारे में भी आपको बताता हूँ। तो देखते रहिए, वीडियो पूरा देखिएगा और वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। ऐसे ही वीडियो मैं आप, आप लोगों के लिए लाते रहूँगा। और हम बहुत ही जल्दी हज़ार सब्सक्राइबर बन करने वाले हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि उसे कंप्लीट करने में मेरी हेल्प करें। और चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके एप्लीकेशन में क्या-क्या features हैं।
तो दोस्तों ये एम आई एप्लीकेशन का इंटरफेस रहता है जो कि फ्रंट पेज होता है। तो यहाँ पे देखिए आपको मैं सारी चीज़ बताता हूँ। स्टेप ट्रैकिंग भी होती है और यहाँ पे आपको स्लीप डेटा भी मिल जाता है आपका काफ़ी अच्छी तरीके से। आप पुराने अपने स्लीप डेटा भी जो है ईज़िली ट्रैक कर पाएंगे कि आप कब सोए थे, कब उठे थे, और ये हर एक चीज़ आपको बताता है। और यहाँ पे बता देता है कि एवरेज देखिए आप आठ बज के इक्कीस मिनट पे उठे थे, उससे पहले आपका जो है ग्यारह बजे का था, तो वो हर एक चीज़ बता देता है दोस्तों। उसके बाद में आपका एवरेज हार्ट रेट अगर आप मेज़र करते हैं तो वो भी ये बता देता है। उसके बाद में आपका जो वर्कआउट होता है ये वो भी ईज़िली डिटेक्ट करता है और आपको पूरा वर्कआउट की भी हिस्ट्री देता है कि आप कब कितना वर्कआउट किए थे, किस हिसाब से किया था, मैं वो भी दिखाता हूँ। उसमें भी ये जोन में डिवाइड करता है कि relax zone, light zone, intense zone और आपका मैक्सिमम हार्ट रेट क्या था, मिनिमम हार्ट रेट क्या था। हर एक चीज़ ये दोस्तों काफ़ी अच्छे तरीके से जो है बताता है। और अगर आप ट्रेडमिल या रनिंग करते हैं, आउटडोर रनिंग करते हैं, तो उसमें जीपीएस वगैरह भी बताता है कि आपका पाथ क्या था, किस तरीके से आप मूव करे थे दोस्तों। यहाँ पे आपका जो है बताता है कि आपका जो गोल ट्रैकर है वो कितना है, कि आपने कितना अचीव किया है, कब अचीव कर पाए, कब नहीं कर पाए। यहाँ पे फ्रेंड्स वाले में अपने शेयर कर सकते हैं जो मैंने नहीं किया अभी तक। और प्रोफाइल में यहाँ पे जो है आपको बताता है कि आप अपने गोल सेट कर सकते हैं, फ्रेंड्स सेट कर सकते हैं। स्टोर में आप जाएंगे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे बैंड वॉलपेपर मिल जाएंगे। सीधे आप नीचे जाके क्लिक करेंगे सिंक डेटा पे तो ये आपका डेटा जो है सिंक हो जाएगा सीधे आपके बैंड के वॉलपेपर से। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे स्मार्ट एनालिसिस है जो आपकी स्लीप ट्रैक ऑन करती है, आप इसको ऑन कर सकते हैं ताकि आप एक बेटर स्लीप डेटा ट्रैक कर सकें। उसके बाद में जो सेटिंग है वो यहाँ पे आप एक्यूरेटी जो है यूनिट सेट कर सकते हैं उसकी कि कौन सी यूनिट में वो उसको रिकॉर्ड करे। अकाउंट एंड सिक्योरिटी आप उसमें ऐड कर सकते हैं। बैंड की जो है अपडेट्स आप यहाँ से चेक कर सकते हैं दोस्तों। उसके अलावा जो MI band है इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर आपको जो है चार्जिंग का दिखाएगा। स्टोर पे क्लिक करेंगे तो वही आपको बैंड के नोटिफिकेशन मिलेंगे। अनलॉक स्क्रीन ये है कि आपका जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट है और आपका जो पर्टिकुलर स्मार्ट लॉक है वो वर्क करेगा बैंड के साथ में। इसके साथ में आप इनकमिंग कॉल के वाइब्रेशन और किस तरीके से डिटेल शो हो, नंबर शो हो या ना हो, डिले अलर्ट भी आप सेट कर सकते हैं कि कॉल आने के तीन मिनट बाद आपका बैंड बजे या हैंड टू हैंड बजे, वो भी आप सेट कर सकते हैं। बाकी मुझे कोई भी लेटेंसी नहीं मिलती, जिस टाइम मेरा बैंड वाइब्रेट होता है उसी टाइम मेरे फ़ोन में रिंग आ जाती है दोस्तों। इवेंट रिमाइंडर भी है, आप यहाँ पे अलार्म सेट कर सकते हैं जो आप बैंड से टर्न ऑन और ऑफ़ कर सकते हैं। ऐप अलर्ट आपको मिल जाता है, इसमें सारी ऐप्स का आपको सपोर्ट मिल जाता है, हर एक नोटिफिकेशन का काफ़ी अच्छे से जो है नोटिफिकेशन वो शो करता है दोस्तों। उसके बाद में अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आइडियल अलर्ट का, तो इसमें बताता है कि आप कितनी देर बैठे हो, आप इसको सेट कर सकते हो किस टाइम से किस टाइम के बीच में अगर मैं बैठता हूँ और कितनी देर में बैठता हूँ, उसके बाद में आपको आइडियल अलर्ट मिले तो ये बता देता है दोस्तों। मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इनकमिंग एसएमएस और गोल नोटिफिकेशन के भी आप रिमाइंडर ऑन कर सकते हो। फाइंड my band दोस्तों आपको पता ही होगा, अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो जो आपका बैंड है वाइब्रेट होता है। एक्टिविटी हार्ट रेट शेयरिंग आप इसे जो है ऑन कर सकते हैं। और यहाँ पे पड़ता है टर्निंग दिस फीचर और may slightly reduce battery life, but ये जब भी आप इसे ऑन करेंगे रेगुलरली तो आपकी battery life जो है ज़्यादा कंज्यूम करेगा दोस्तों। यहाँ पे आपको जो बैंड लोकेशन है वो आप सेट कर सकते हो, लेफ़्ट रिस्ट में है या राइट रिस्ट में है। और यहाँ पे जो है आपको हार्ट रेट मॉनिटरिंग आप परमानेंट ऑन रख सकते हो या इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो सेट कर सकते हो, तीस तीस मिनट में वो रिकॉर्ड करे, या फिर आप जो है उसे सेट कर सकते हो। यहाँ पे अलर्ट वैल्यू भी जब एक लिमिट से ऊपर जाएगी आपकी हार्ट रेट तो ये आपको वार्निंग प्रोवाइड कराएगा। इसमें नाइट मोड भी आता है दोस्तों, जो आप सेट कर सकते हो कि किस से किसके बीच में इसकी जो ब्राइटनेस है वो डिक्रीज़ हो जाए। फ़ोन के रिंगटोन सेट कर सकते हो, जब आप फाइंड माई फ़ोन करते हो तो फ़ोन में कौन से रिंगटोन बजनी चाहिए वो आप सेट कर सकते हो। रन इन बैकग्राउंड की जो एप्लीकेशन उसका नीड ये है कि दोस्तों इसको चालू रखना पड़ता है ताकि जो आपकी एप्लीकेशन है वो अच्छे से वर्क करती रहे बैकग्राउंड में। दूसरी चीज़ जो दोस्तों ये है, डिस्प्ले सेटिंग में आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं कि आपका जो पर्टिकुलर टैब आता है वो किस लोकेशन पे आए, तो आप उसे इजीली सेट कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे अच्छी जो मुझे चीज़ लगी, आप वाइब्रेशन सेट कर सकते हैं, उसकी इंटेंसिटी तो सेट नहीं कर सकते बट आप सेट कर सकते हैं कि किस जो वाइब्रेशन का जो एक साउंड है, साउंड मतलब किस जो पैटर्न है, सॉरी क्या पैटर्न है वाइब्रेशन का, वो आप सेट कर सकते हो और अपने हिसाब से बना सकते हो। जैसे आप यहाँ पे ऐड पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आप टैप करोगे तो जितनी बार आप उसे टैप करते हो, जिस हिसाब से आप टैप करोगे उस हिसाब से आप उसे सेट कर सकते हो दोस्तों वाइब्रेशन को। तो एक काफ़ी अच्छा फीचर लगा। मैंने जो कॉल का है वो डिफरेंट वाइब्रेशन सेट कर रखा है, बाकी मैंने डिफ़ॉल्ट सेट कर रखा है। उसके अलावा आप वेदर सेटिंग में जो है आप देख सकते हैं आपको किस डिग्री में जो है वेदर चाहिए और सेल्सियस में चाहिए, फ़ारेनहाइट में चाहिए, और उसके नोटिफिकेशन भी वो बता देता है। यहाँ पे आपको जो फर्मवेयर वर्जन वगैरह मिल जाते हैं और एक एप्लीकेशन भी जो है काफ़ी हैंडी और स्मूथ है। मुझे कोई भी एप्लीकेशन में लैग देखने को नहीं मिला। जिस तरीके से मैंने नॉइज़ की एप्लीकेशन का रिव्यू किया था वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा मुझे लैग देखने को मिला था दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को दोस्तों को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम 500 सब्सक्राइबर हो चुके हैं, हज़ार सब्सक्राइबर हम होने वाले हैं। तो जल्दी से हम एक फैमिली का पार्ट बनते हैं और ग्रो करेंगे हम साथ मिलके दोस्तों। तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और मुझे हेल्प कीजिए ग्रो करने में। और वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care guys.